तो हेलो दोस्तों आप सुन्रका स्वागत है पर सबस्क्राइबब06 सबस्क्राइब हो सब्सक्राइबե। सबस्सक्राइब करupa रहा श wide Hardy मुझे आज य। जिसे की 6 रड़ हैं जिसकी 125 मीटर है वही मन पाड़ की 142 मीटर है गौर्लाड़ है बल्क्रामपुर जिले के अंतरगत सामरी 6 यहीं नियुए है पहा जगल पहाड़ों से घेरे गौर्लाटा तक पहुँचने का अभी तक कोई भी अच्छा रास्ता नहीं है चांदो छितर केदरी पार्ट से गॉर्लाटा तक पहुँचने का एक मातर जंगली रास्ता है आसपास के गावालों का इसी जंगली रास्ता के दोरा इसी स्थान पर आना जाना लगा रहता है लेकिन यहां के खुबशूरती अब तक बाहर नहीं आ सकी है इस पाड़ी पर कई गुफाय और प्राकितिक जलस्तोते भी है लेकिन वहां तक पहुँचना अभी के परस्तिती में बहुत ही कस्त दायक है दो-तिन वर्स पहले बलरामपो डियेफो और उनकी टीम ने 8 किलोमेटर का कटिन सफर तय करके इस गौरलाटा के उची चोटी पर पहुँची थी और वहां के प्रस्तितियों का प्रतक छोलोकन करके वास टावर लगाने के लिए सरकार से मांग किये है क्योंकि इस इस इस्थान से दूर-दूर का बहुत खुशूरत नाजरा देखा जा सकता है इस जगह के बढ़ती पर सिधी को देखते हुए सासन ने भी इसे प्रतन स्थल बनाने की युजना बना रही है इसके विकाथ से चत्यगर में प्रतन को भी बढ़ावा मिलेगा वैसे तो इस पाड़ी पर जाना बहुत ही कटिन है लेकिन पाच वर्स ये एडवीन कांता ने इस कठिन काम को सफल करके दिखाया है वर्स 2015 में एडवीना कांत नाम की बच्ची अपने दल के साथ गौरलाटा सिकर पर पहुँचकर चत्यगर के सबसे छोटी परवता रोही बनने का गौरों हासिल किया है